अस्सलाम वालेकुम। आज हम HSK3 का लेसन नंबर बारह पढ़ेंगे। लेसन नंबर बारह का टाइटल लफ्ज़ ब लफ्ज़ यहाँ पे आपके सामने मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। टाइटल है 把重要的东西 यानी कि ज़रूरी चीज़ें, इम्पोर्टेंट चीज़ें 放在 रख दो 我这儿吧 मेरे पास। 把重要的东西放在我这儿吧 कि ज़रूरी चीज़ें मेरे पास रख दो। ये पिनयिन में टाइटल देख लें, ये इसकी इंग्लिश लिखी हुई है और साथ मैंने आपकी आसानी के लिए उर्दू भी तहरीर की है। लेसन नंबर बारह का पहला डायलॉग शाओली और शाओकांग के दरमियान है, जो कि मेन करेक्टर्स हैं इस बुक के। ये पहले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे, लेकिन अभी हालात से इस तरह लगता है कि ये दोनों मियाँ बीवी बन चुके हैं, जबकि बाकायदा तौर पे किताब के अंदर बताया नहीं गया। मेरा अंदाज़ा ये ऐसा इसलिए है कि पहले आमतौर पे कभी डायलॉग का टाइटल हुआ करता था शाओली के घर में या फिर शाओकांग के घर में, लेकिन अब जब भी ये दोनों एक डायलॉग में आते हैं और आगे आएंगे तो टाइटल अमूमन दिया गया है ज़ायचा यानी कि घर पे, और इनकी रूटीन की लाइफ भी इकट्ठे दिखाई गई है, जिससे यही पता चलता है कि इन दोनों की शादी हो चुकी है। अगर बाकायदा तौर पे किताब में बताया जाता तो ज़्यादा अच्छा होता, लर्नर्स के लिए ज़्यादा दिलचस्पी का बायस होता हमारे लिए, लेकिन नहीं बताया गया, पर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन दोनों की शादी हो चुकी है। पहले डायलॉग का टाइटल है ज़ायचा यानी घर पर। घर पर शाओली कहती है 今天太阳从西边出来了吗? मतलब कि क्या आज सूरज मगरिब से निकल आया है। 今天太阳 आज सूरज, 从 का मतलब होता है फ्रॉम, 西边 यानी राइट साइड, 出来 का होता है टू कम आउट निकल आना, और 吗 है क्वेश्चन पार्टिकल। <clears throat> तो शाओकांग कहता है 怎么了 यानी कि क्या हुआ। शाओली कहती है 你怎么这么早就要睡觉了 कि तुम इतनी जल्दी क्यों सोने लगे हो। 你怎么这么早就要睡觉了？以前都要十二点以后才睡觉। कि पहले तो तुम बारह बजे के बाद सोते थे। 以前都要十二点以后，十二点以后मतलब बारह बजे के बाद才睡觉 सोते थे। 才 का यहाँ पे क्या यूज़ है वो समझने की बात है, एक बड़ा ट्रिकी लैंग्वेज पॉइंट है। जब इस तरह 才 यूज़ किया जाए तो इसका मतलब है स्पीकर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक्शन, ये बात जिस टाइम पे होनी चाहिए थी उससे लेट हो रही है। मतलब शाओली के पॉइंट ऑफ व्यू से शाओकांग का रूटीन में बारह बजे के बाद सोना बहुत लेट है, इतनी लेट नहीं उसे सोना चाहिए। तो शाओकांग कहते हैं वो 明天八点就要到就要到公司कि मुझे सुबह आठ बजे कंपनी पहुंचना है। 我明天八点就要到公司कि मुझे सुबह आठ बजे कंपनी में पहुंचना है। तो शाओली कहती है 有事吗कि क्या कोई मसला है, कोई बात है। शाओकांग बताता है 经理生气了कि मैनेजर गुस्से में है, मैनेजर उसका गुस्से में है। 他告诉我 उसने मुझे बताया है, यानी कि मैनेजर ने शाओकांग को बताया है 明天八点不到कि अगर सुबह आठ बजे यानी कल आठ बजे नहीं पहुँचे 以后就别来了कि बाद में फिर ड्यूटी पे मत आना। 以后就别来了कि आइंदा फिर मत आना। मतलब ये कि सुबह मैनेजर ने धमकी दी हुई है गुस्से में कि अगर तुम कल आठ बजे नहीं पहुँचे तो फिर आइंदा ड्यूटी पे आना ही ना, मतलब कि तुम्हारी नौकरी गई। ये कहने का मतलब है। इसलिए शाओकांग आज रूटीन की निस्बत जल्दी वक्त पे सो रहा है। उर्दू इंग्लिश ट्रांसलेशन आपको दिखाऊंगा ताकि अगर कहीं पे कोई मसला कोई कन्फ्यूजन है तो वो आप देख के पूरी कर लें और <clears throat> ज़रूरत पड़ने पे वीडियो पॉज करके आप ट्रांसलेशन लिख सकते हैं। इस तरह से आपको ज़्यादा आसानी होगी। सेकंड डायलॉग भी सेम, वो शाओली और शाओकांग घर पे हैं, क्या बातें कर रहे हैं दोनों आपस में, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या आपको भी लगता है कि इन दोनों की शादी हो चुकी है या फिर मेरी गलत फहमी है ये। शाओकांग कहता है 我要跟周经理去外地办事कि मुझे मैनेजर चो के साथ आउट ऑफ सिटी जाना है काम के लिए। 办事 mean to do a job या फिर टू हैंडल एन इशू, कोई काम करने के लिए शाओकांग ने जाना है मैनेजर चो के साथ शहर से बाहर। 明天的飞机कि तो कल का जहाज़ है, कल की फ़्लाइट है। शाओकांग बता रहा है अपनी बीवी शाओली को। काइंडली मुझे बताइएगा आपको भी लगता है शाओली इसकी बीवी बन चुकी है या नहीं। 那我帮你तो फिर मैं तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ। 把衣服放在放到行李箱里吧कि मैं तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ कपड़े सूटकेस में रखने रखने पे रखने के लिए। यानी कि शाओली कहती है मैं कपड़े सूटकेस में पैक करने के लिए डालने के लिए तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ। 什么时候回来कि कब वापस आना है। दोबारा से ये लाइन वर्ड बाय वर्ड देख लेते हैं। 那我帮你कि मैं तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ। 把衣服放到 कपड़े रखने में 行李箱里吧 सूटकेस के अंदर। 行李箱होता है सूटकेस। तो शाओकांग 什么时候回来कब वापस आओगे। शाओकांग बताता है 一个星期就回来, एक हफ़्ते में ही वापस आ जाऊंगा। यहाँ पे 就 क्या है कि स्पीकर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो स्पेसिफिक टाइम बताया जा रहा है वो बिल्कुल ज़्यादा नहीं है, एंड टाइम पे है या इवन के टाइम से भी पहले है। मतलब शाओकांग के मुताबिक एक हफ़्ते में वापस आ जाना ये कोई ज़्यादा वक्त नहीं है, ठीक है। <clears throat> लेकिन शाओली शाओली क्या कहती है? शाओली कहती है हाँ यानी कि हैं, 一个星期以后才回来 कि एक हफ़्ते के बाद तुम वापस आओगे। अब वही स्पेसिफिक टाइम ऑफ पीरियड शाओली के लिए 才 के साथ वो यूज़ करे, यानी कि शाओली के जहन के मुताबिक बहुत ज़्यादा है, लेकिन शाओकांग के लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए उसने 就 यूज़ किया और शाओली ने 才 यूज़ किया बोलते हुए। मतलब कि जब स्पीकर के पॉइंट ऑफ व्यू से एक स्पेसिफिक टाइम बिल्कुल ज़्यादा नहीं है तो आप 就 यूज़ कर सकते हैं, और अगर ज़्यादा है तो आप 才 यूज़ कर सकते हैं। तो शाओकांग कहते हैं 你要自己照顾好自己 कि तुम अपनी केयर अच्छे तरीके से करना। 自己 होता है वन सेल्फ, यानी कि शाओली को कह रहा है कि तुम अपना ख्याल रखना। 我已经给你准备好吃的喝喝的了 कि मैंने तुम्हारे लिए खाने पीने के लिए अच्छी अच्छी चीज़ें ऑलरेडी बना दी हैं। 我已经 मैंने ऑलरेडी 给你 तुम्हारे लिए तुम्हें दिया है 准备好准备好吃的 प्रिपेयर करके टेस्टी टेस्टी खाने के लिए, 喝喝的了 और पीने के लिए, मतलब कि मैंने तुम्हारे खाने पीने के लिए मज़े मज़े की चीज़ें ऑलरेडी बना दी हैं। शाओकांग खुद जा रहा है बिज़नेस के लिए, ट्रिप के लिए, अपनी जॉब के सिलसिले में आउट ऑफ सिटी जा रहा है और शाओली के लिए खाने पीने की चीज़ें प्रिपेयर करके तैयार करके जा रहा है। इससे यही लगता है कि ये दोनों आपस में मियाँ बीवी हैं। और शाओली कहती है 好吧 मतलब कि ठीक है। 我已经把我的照片放在你的包里了 कि मैंने अपनी तस्वीर ऑलरेडी तुम्हारे बैग में डाल दी है। मतलब कि शाओली शाओली ने क्या किया है जी, एक हफ़्ते के लिए जा रही है, जा रहा है तो शाओली ने अपनी तस्वीर उसके बैग में डाल दी है। मतलब कि जब अगर रास्ते में याद आए उसकी तो वो तस्वीर निकाल के देख ले। देख लें दोनों का एक दूसरे का ख्याल करने का, चाहत का इजहार करने का मुख्तलिफ अलग अलग तरीका है। शाओकांग जाने से पहले उसके लिए अच्छी अच्छी चीज़ें बना के जा रहा है और शाओली क्या कर रही है, शाओली ने सिर्फ अपनी तस्वीर उसके बैग में डाल दी है। ये उर्दू इंग्लिश ट्रांसलेशन आपके सामने है, अगर ज़रूरत पड़े तो आप पॉज करके देख सकते हैं, लिख सकते हैं, दोबारा से वीडियो देखेंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद, ट्रांसलेशन क्लियर करने के बाद तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगी। आ, वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल हो तो प्लीज़ सपोर्ट करना मत भूलिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और बहुत ज़्यादा दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।